राजधानी बोपाल में गनेश प्रतिमा विसरजन करने के लिए खटलापुर तालाब पर गए 11 लोगों के डूबने से मौत हो गई तालाब अभियान के दोरान बचाफ कर्मियों ने घाट से 11 लोगों के शब बरामत किये हैं बचाफ कर्मियों के दोरा रेस्कियों अभियान अभी भी जारी है बताया जा रहा है कि ये सभी नाव पर सवार थे और भारी बारिश के कारण खटलापुरा तालाब में भी बार का पानी पूरा भरा हुआ है यहीं पर संतुलन खो जाने की वज़े से ये हाथसा हो गया है बताया जा रहा है कि गनेश विसरजन की दोरान ये हाथसा हुआ था कुछ लोग नाव पर सवार होकर खटलापुरा के बीचो बीच भगवान करेश की प्रतिमा विसरजन करने के लिए गये थे उसी दोरान नाव पलट गई और ये हाथसा हो गया नाव पर कुल 19 लोग सवार थे ये सबी लोग पिपलानी एरिया से आये थे और भगवान करेश की बड़ी सी प्रतिमा को क्रेश की मदद से तालाप में विसरजन करने जा रहे थे नाओ पर बैठकर क्रेन के सहारे प्रतिमा को तालाब के बीचों बीच ले जाने के दोरान ही नाओ का संतुलन बिगड़ गया और फिर नाओ पलट गई